हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? गुड आफ्टरनून। और मैं शाम के तीन, साढ़े तीन का कुछ टाइम हो रहा था, इस टाइम से आज मैं ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। सबसे पहले मैं ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ आज किचन से, क्योंकि मुझे ढेर सारे बर्तन वॉश करने थे। बर्तनों की तो ढेर लगी हुई है सिंक में, आप देख ही सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ किस तरीके से मैं बर्तनों की क्लीनिंग करती हूँ। पहले तो मैंने पानी से सारे बर्तनों को भिगो दिया था और भिगोने के बाद फिर मैं जो डिश बार होता है ना, आपको कभी भी बर्तन वॉश करना है, अगर आपके बर्तन ज़्यादा गंदे हैं तो आप डिश बार में थोड़ा सा पीताम्बरी डाल लो, या फिर आप बर्तन पे भी स्प्रेड कर सकते हो, लेकिन बर्तन पे स्प्रेड करने के लिए थोड़ा सा आपको टाइम चाहिए होगा, थोड़ा स्पेस चाहिए होगा। तो वो अगर नहीं रहता ना, डायरेक्ट आप जो आपका डिश बार है उसके ऊपर ना आप पीताम्बरी का पाउडर थोड़ा सा डाल दो। देखिए मैं यहाँ पे कढ़ाई वॉश कर रही हूँ, डायरेक्ट मैं कढ़ाई में यहाँ पे डाल के फिर इसको स्टील वाले स्क्रबर से और जो ग्रीन वाला स्क्रॉच वाइट आता है ना, उससे मैं यहाँ पे इसको रब कर रही हूँ। और यकीन मानिए अगर आप इस तरीके से बर्तन धोते हो आपका बर्तन एकदम चमक जाएगा। और कढ़ाई में अगर आप जितनी भी दाग है ना, तो धीरे धीरे अगर आप पाँच से छः बार वॉश करोगे इस तरीके से कढ़ाई को, तो कढ़ाई आपका अच्छी तरीके से चमकने लगेगा। मेरे कढ़ाई में अंदर की तरफ बहुत ज़्यादा दाग था, धीरे धीरे करके बहुत हद तक कम हो गया है। और ये जैसे दूध वाला भी बर्तन है, इसमें भी आप डिश बार में ही पीताम्बरी डालो, उसके बाद उसको मांजो, बहुत अच्छी तरीके से बर्तन क्लीन होता है। अगर आपके स्टील के बर्तन हैं तो वो भी चमक जाएगा, एल्युमिनियम के हैं तो वो भी, मतलब हर एक बर्तन के लिए बहुत अच्छा काम करता है। साथ ही साथ ये जो सिंक है, सिंक पे भी अगर आप पीताम्बरी डाल देते हो, बहुत सारे लोग बोलते हैं ना पीतल के बर्तन को ही धोना चाहिए पीताम्बरी से, ऐसा कुछ नहीं है। आप एक बार ना अपने किचन में यूज़ करके देखो पीताम्बरी, उसके बाद आप उसका रिजल्ट देखना कितना औसम आता है। तो यहाँ पे धीरे धीरे करके मैं बर्तनों को मांज रही हूँ। कुकर वगैरह भी है, कुकर को भी मैं मांजूंगी और उसके बाद जो किचन का और भी थोड़ा बहुत काम है वो मैं करूँगी। इस तरीके से आप एक बार ट्राई करके देखना मेरे कहने पे। और यहाँ पे जूठा भी इकट्ठा हो जाता है सिंक में, लेकिन मैं सिंक में जो जाली होती है ना एकदम पतली पतली, चाय छानने वाली जाली होती है, उस टाइप की सिंक की भी जाली आती है, तो वो मैंने ऑनलाइन मंगाया था अमेज़न से और मैंने दोनों सिंक में उसको लगा दिया है। इससे क्या होता है ना कि एक चावल का दाना, चाय पत्ती का भी एक दाना जो है ना अंदर की तरफ नहीं जाता है और सही रहता है। Then मैं यहाँ पे ये कुकर भी वॉश कर ले रही हूँ। कुकर के साइड साइड में बहुत ज़्यादा गंदा दिख रहा था तो उसको मैं स्पेशली उस पर ध्यान दी हूँ आज। और बस सारे बर्तन तो अभी मैंने मान चुके हैं और इसमें जो इकट्ठा हो गया था उसको भी मैंने पॉलीथीन में डाल दिया। देखिए मेरा सिंक भी एकदम अच्छी तरीके से चमक गया है। उसके बाद ये टाइम आ जाता है, इसमें जो बर्तन सारे इकट्ठे हुए थे ये वॉश कर लूँगी। और जो बर्तन मुझे नीचे लगाने थे, मतलब नीचे स्टैंड में रखने थे, उसको मैं उसमें रख रही हूँ। और जो मुझे ऊपर वाले स्टैंड में लगाने थे, जैसा कि आप लोगों ने मेरे किचन में देखा ही होगा किस तरीके से है, तो ऊपर जो लगाने थे वो मैं ऊपर लगा दे रही हूँ। उसके बाद ये ना पनीर का कपड़ा है, इसमें मैंने पनीर निकाला था तो इसको मैं इसी बाउल में रख के और पानी डाल के छोड़ दी थी ताकि फूल जाए। तो इसको मुझे बहुत ही ज़्यादा रब करना पड़ा एंड बाउल भी मैं धो दे रही हूँ। देखिए मेरा बर्तन एकदम अच्छी तरीके से साफ़ हो चुका है, नीट एंड क्लीन की आ, सिंक भी दिख रहा है। उसके बाद मैं अभी गई बाहर, आ, कुछ कपड़े में मैं अभी ना वॉश करी थी आज मुझे लेट हो गया था कपड़े वॉश करने में और दोपहर में इतनी तेज़ धूप थी कि बस मैंने सोचा कि नहीं, अब सारे कपड़े बाहर डालूँगी तो उसके कलर जो है ना वो भी फेड होने लगते हैं। तो मैं थोड़ा सा ना मौसम सही हो जाएगा शाम के टाइम चार, साढ़े तीन, चार, तब मैं कपड़े डालूँगी। तो यहाँ पे सारे कपड़े भिगो मशीन में से निकाल के लेके आई हूँ और मैं बाहर डाल दे रही हूँ। अभी अभी मौसम जो है ना वो सही हो गया है बाहर का मौसम, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी से निकलना मुश्किल हो जाता है। बस मैं इधर नीचे देख रही थी आ, क्योंकि कई बार आ, कई बार क्या होता है ना कि बहुत सारे गाड़ियों की आवाज़ आने लगती है तो मुझे लगा कहीं हमारा कार जो नीचे है उसको मतलब हटाने के लिए तो नहीं बोल रहे हैं, इसीलिए मैं इधर देख रही थी। उसके बाद बस ये सब जब फटाफट से मैं अपना काम निपटाने के बाद अभी ना आ, ये देखिए अभी हो गया है, यहाँ पे पीछे की साइड में आ गई हूँ। जो हमारा बेडरूम है ना उससे पीछे साइड में इधर हमारे ये कुछ टेबल चेयर्स, यहाँ पे इन्वर्टर रखा हुआ है, एक्स्ट्रा जो सिलेंडर है वो रखा हुआ है, कूलर रखा हुआ है। तो कूलर तो हमें कुछ दिन में निकाल ही देना है। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि हमारा जो इन्वर्टर का जो बैटरी है ना वो बैकअप नहीं ले रहा था, तो फिर इन्होंने चेक किया तो इसमें पानी बहुत ज़्यादा कम हो गया था। पता नहीं कैसे कम हो गया था, हम लास्ट मंथ ही डाले थे, ऐसा कभी हमारे साथ नहीं हुआ था। हम गए हुए थे ना ट्रिप पे, उस जब हम आए हैं तो इसमें पानी एकदम दिख ही नहीं रहता। उससे पहले हम डाल के गए थे, तो फिर ये पाँच लीटर ना इसका पानी लेके आए, देख रहे हैं साइड में रखा हुआ है। तो यही ना मुझसे एक पोलोथीन मांगे उसको खोलने के लिए, फिर पोलोथीन के बदले मैं बोली ग्लव्स ही सही है, पोलोथीन में भी रिस्क है, ग्लव्स पहन लो सबसे ज़्यादा सही है। तो बस इन्होंने ग्लव्स पहन के और इसका जो ऊपर का कैप है वो अभी खोल के और उसको भी पोलोथीन के ऊपर रख रहा है, नहीं तो फिर पता है क्या होता है, दाग लग जाता है फर्श पे भी। तो यहाँ पे बस ये डालना शुरू किए, मैं ये जब डालना शुरू किए ना मैं बोली चलो आज मैं ना मैं ट्राई करती हूँ इसको ना, इसका जो पानी है वो डालने के लिए, क्योंकि हमेशा तो यही डालते हैं। तो मैं कोशिश तो कर रही थी कि बाहर की तरफ एक बूंद भी ना आए, लेकिन थोड़ा बहुत तो गिर ही जाता है जब हम पानी डालते हैं। तो बस अभी जा रहा है, इसमें पानी फिल हो चुका है। उसके बाद बस उसको बंद करने के बाद इन्होंने रख दिया। Then अब आ चुकी हूँ मैं किचन में और यहाँ पे देखिए तोरी है, ये छोटे-छोटे तोरी है, लेकिन मैं कभी भी ना इसके छिलके उतार देती हूँ। छिलके मैं पीलर की हेल्प से नहीं उतारती हूँ, नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ ना, इसी तरीके से हल्का हल्का इसका जो छिलका है वो निकाल देती हूँ, ताकि जो ब्लैकनेस रहती है या फिर थोड़ा हार्ड हार्ड रहता है वो निकल जाता है, पील हो जाता है। उसके बाद बस मैं इधर आ चुकी हूँ, कुछ सामान ये लेके आए हुए थे, इसको मुझे रखना है, अरेंज करना है। तो यहाँ ये बेसन का पैकेट लेके आए हुए हैं। कुछ सामान को मैं दिखा देती हूँ। इस तरीके से ना मैं अपने घर को मतलब मैनेज कर लेती हूँ। और यहाँ पे ये है नमक का पैकेट जो कि टाटा का नमक है। और ये हमारा मंथली ग्रॉसरी नहीं है, कई बार सामान जो होता है बीच में भी ख़त्म हो जाता है। अगर हम मंथली ढेर सारा इकट्ठा कर ले तो ठीक है, लेकिन इस बार हमारा नहीं आया हुआ था, तो जो सामान की ज़रूरत थी वहीं वहीं मैंने मंगाया है, तो वो वो लेके ये आए हुए हैं। तो बेसन हो गया, नमक हो गया, यहाँ पे मैंने मखाना मंगाया था क्योंकि स्पर्श की तबीयत ख़राब रहती है ना, तो उसको स्कूल में फ्रूट्स मैं नहीं दे पाती हूँ, उससे और भी गला उसका ख़राब हो जाता है, तो इसीलिए मैंने मखाना मंगाई। रिलायंस से ये सारी शॉपिंग करके आए हैं। इसी का मैं बिल देख रही थी कि क्या है, कितना का है।
तो देखो आजकल तो शॉपिंग करने जाओ ना तो अगर आपको ख़रीदना है पाँच सौ पाँच सौ का सामान है तो आप पंद्रह सौ का सामान लेके आओगे, क्योंकि चीज़ें ही इतनी महँगी हो गई है। अब देख लो स्टील वाला जो स्क्रबर होता है, एक दस रुपये का भी मिलता था, लेकिन अब दस रुपये वाला ही जो स्क्रबर है ना, वो अब पंद्रह रुपये का हो गया है सीधे सीधे। मतलब इतनी चीज़ें महँगी हो गई है आजकल। ये रिफाइंड ऑयल है, नमकीन है, डिश बार है, यही सारी चीज़ें। ये घड़ी सर्फ लेके आए हैं, लेकिन घड़ी सर्फ ना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि जब भी हम कपड़ा वॉश करते हैं ना घड़ी सर्फ से तो एकदम पाउडर पाउडर सा हो जाता है, तो इसलिए मुझे पसंद नहीं आता है। ये है जीरा, तो ये सारी चीज़ों को निकाल रही हूँ, उसके बाद मैं डब्बे में लगा दूँगी। ये भी एक नमकीन का पैकेट, नमकीन हमारे घर में ज़्यादा यूज़ होता है, सभी लोगों को पसंद है, तो इसीलिए ये नमकीन का पैकेट हमेशा ही आप लोग देखते होंगे। और ये भी देखिए, ये पीनट मसाला है, तो इसको भी मैं साइड में रख दे रही हूँ। ये भी बहुत यम्मी लगता है। ये मैं तो नहीं खाती हूँ, स्पर्श भी नहीं खाता है, लेकिन ये मेरे हस्बैंड जी को बहुत पसंद है। उसके बाद ये हो गया बिस्किट, गुड्डे बिस्किट का पूरा पैकेट ले आए हैं, जिसमें से छः छः सात पूरा वो होगा, अंदर रोल रोल करके ना रखा हुआ होगा। मस्टर्ड ऑयल है, हम काफ़ी टाइम से मस्टर्ड ऑयल जो है वो घर का यूज़ कर रहे थे, लेकिन अब घर वाला मस्टर्ड ऑयल ख़त्म हो चुका है, तो अब इस बार लाना पड़ा है। और ये देखिए, ये ये क्या चीज़ है, दिखाई नहीं दिया, मैंने रख दिया है उसको। एंड बस ये दाल, ये वाला तो दाल है, तो अरहर की दाल भी ख़त्म हो गई थी। तो देखिए मैं बताई ना कि जैसे हमारा मंथली ग्रॉसरी नहीं है ये, लेकिन आने के बाद कुछ चीज़ें हमारी ख़त्म हो गई थी, तो इसीलिए ना ये ख़रीद के थोड़ा सा आया है। तो बस अब इसको मैं डब्बे में लगा दूँगी। इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पे एंड। ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर।